श्री सावन शिवमहापुराण कथा के अंतिम दिन गुरुजी ने अपने बचपन के बारे में कुछ बताया कि किस परिस्थिति से निकल के वो अभी इस मुकाम पे पहुंचे हैं। कुछ दिन पहले ऐसा भी था जब उनका बचपन इस तरह से भी गुजरा था कि उनके लिए खाने के लिए भी नहीं मिलता था, एक दिन का खाना भी मुश्किल होता था। तो इस तरह से उन्होंने अपने जीवन के बारे में आज कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें बताई जिसे सुन के आपको भी आश्चर्यचकित लगेगा। अभी तो उनके फैमिली वाले मेंबर जैसे मौसा, दादा, दादी, काका सभी बोलते हैं ये pandit pradeep ji mishra हमारे चाचे का बेटा है, ये हमारे मौसी का बेटा है, ये हमारे बहन का भाई है, यानी इस तरह से सब बोलते थे। लेकिन आज की कथा में गुरुजी ने ऐसा बताया कि जब हम बचपन में थे, जब हमारे पास खाने के लिए भी उपलब्ध पैसा नहीं था, पढ़ने के लिए पैसे नहीं होते थे, तब तो कोई हमारे पास नहीं आया कि हाँ हमारा बेटा है, हमारा पोता है, या हम उसके काका हैं या दादी हैं। लेकिन किस परिस्थिति से हमने निकले थे कि हमें ही पता है। जब हमारे पापा यानी पंडित प्रदीप जी मिश्रा के पापा चने का ठेला लगाते थे, उससे उनका गुजर बसर चलता था। कभी-कभी गुड़ का धंधा यानी शक्कर का धंधा करते थे, जब पानी गिर जाता था वो भी गुड़ बर्बाद हो जाता था, फिर भी खाने के लिए उन्हें पैसा नहीं मिलता था। कहीं-कहीं तो ऐसा होता था कि जो भी निमंत्रण आते थे ना, निमंत्रण इनके घर पे नहीं दिया जाता था क्योंकि ये लोग गरीब थे। इस तरह से इनके तीन भाई और दो बहन ने मिलकर अपना संघर्ष करते हुए अपना जीवन यापन किया था। गुरुजी ऐसा बताते हैं कि जब वहाँ पे सीहोर के अंदर जो मंदिर थी, उस मंदिर में, अ, छावनी में एक मंदिर ही हनुमान जी की और शिव जी की, जहाँ पे pandit pradeep ji mishra एक नीले कलर की पैंट पहन के और उनकी भाई बहन सब वहाँ जाके झाड़ू पोछा करते थे। जो भी भक्त वहाँ पे आते थे, प्रसाद, चना, गुड़, नारियल जो भी चढ़ाते थे वो वहाँ से उठा के लाते थे और रात में अपने घर में बैठ के सारे फैमिली, सारे बच्चा एक साथ ऐसी तरह से खाते थे। इस तरह से गुरुजी की अपनी प्रॉपर तरीके से उन्होंने अपना जीवन यापन किया। फिर धीरे-धीरे पढ़ाई किया, उसके बाद उन्होंने अपना जो भी हो सका वो करने के लिए उन्होंने कोशिश किया। उसके बाद इंदौर से ही उन्होंने क्या किया था, गुरु दक्षिणा ली थी, जहाँ की उनके गुरु इंदौर के ही हैं, जहाँ से उन्होंने दक्षिणा ली थी। तब उनके पास कुछ भी नहीं था, एक रुपए भी नहीं था जो कि उन, अ, जिस तरह से वो अपना जीवन यापन कर सकते थे। तो इस तरह से उन्होंने अपना पूरा जीवन यापन किया और अभी महादेव की ऐसी कृपा है कि उनको देखने के लिए आदमी की लाइन लगी रहती है। अभी तो सब बोल रहे हैं कि ये हमारा पोता है, ये हमारा pandit pradeep ji mishra ऐसा है। तो देखिए, संघर्ष करने से ही सब कुछ मिलता है। अगर हमारा विश्वास अटल है महादेव के ऊपर, किसी भी भगवान के ऊपर, अगर हम विश्वास के साथ कुछ भी करते हैं तो कभी भी ऐसा हो नहीं सकता कि आपको नाकामी मिलेगी, आपको आपकी मंजिल मिलेगी ही मिलेगी, बस थोड़ा सा देर सवेर हो सकता है। महादेव के घर में जो है देर है, अंधेर नहीं है। थोड़ा सा आपको धैर्य रखना पड़ेगा, आपका जीवन जरूर सफल बनेगा। बस मेहनत करते रहिए, मेहनत करते करते आ-, आदमी कहाँ से कहाँ चले जाता है। बहुत सारे लाइव एग्जाम्पल ऐसे हैं दुनिया में जो कि बिना मेहनत के कोई भी आज तक जो है ना ऊपर नहीं पहुंचा है। तो आशा करता हूं कि वीडियो आप लोगों को उपयोगी लगी होगी। तो आप अपने जीवन में भी संघर्ष करते रहें और महादेव पे विश्वास रखें, जो होगा सब अच्छा होगा। मिलते हैं और भी इस तरह की जानकारी के साथ, तब तक के लिए श्रीशिवायनमस्तूभ्यम, हर हर महादेव।